Hey everyone, welcome again to my channel. आज मैंने आप सभी के लिए बनाया है मटर मशरूम ग्रेवी। ये बहुत ही ज़्यादा क्रीमी ग्रेवी बनी हुई है, बिल्कुल भी पानी पानी नहीं है और अगर आप इसे पूड़ी के साथ खाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप इसे रोटी और पराठे के साथ भी खा सकते हैं, बट आप पूड़ी के साथ भी इसे ट्राई कीजिएगा और ये बहुत थिक ग्रेवी बनी है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ऐड कर रही हूँ। एक चुटकी मैंने यहाँ पे हींग पाउडर और एक चम्मच जीरा ऐड कर दिया है। अब जब जीरा चटकने लग जाएगा उसके बाद ऐड करेंगे इसमें प्याज। तो मशरूम ग्रेवी में ना प्याज, अदरक, लहसुन सब कुछ अच्छा लगता है, मतलब मेन होता है वो उसका, तो उसे आप स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने बड़ा सा प्याज, दो हरी मिर्च या आप मीडियम साइज़ के दो प्याज, आप कितनी भी अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ा सा कुक कर लिया उसे, उसके बाद एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर दिया, उसे भी अब हम इसमें डाल के मिक्स कर देंगे, अच्छे से इसे कुक कर लेंगे। तो इसका कलर अच्छा सा आ जाए गोल्डन ब्राउन, तो थोड़ा सा इसे ऐसे ही कुक कर लेंगे। ज़्यादा डार्क कलर नहीं आना चाहिए, पर हल्का सा आपको समझ में आ जाएगा कि कुक हो चुका है और नीचे भी चिपकने लग जाएगा, तो बस उतनी ही देर कुक करना है। फिर यहाँ पे मैंने टमाटो की प्यूरी ऐड कर रही हूँ। तो दो बड़े बड़े साइज़ के मैंने टमाटोज़ लिए थे, उसकी प्यूरी ऐड की है। अगर आप चाहें तो आप टमाटोज़ को कट करके भी ऐड कर सकते हैं, चॉप करके यानी कि, बट उससे ना ग्रेवी में थिकनेस नहीं आएगी, जो एक होती है ना थिकनेस, वो नहीं आएगी। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मसाले डायरेक्टली, जैसे कि एक चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला, आधा चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, आधा ही चम्मच गरम मसाला और धनिया पाउडर। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। बात पहले कम ही कीजिएगा, क्योंकि ना मशरूम ग्रेवी जो होती है ना, मशरूम बहुत ज़्यादा ना एकदम से ऐसे सॉफ्ट, मतलब पकने के बाद मुरझा जाते हैं, तो इस वजह से आप ना पहले उसमें कम ही डालिएगा नमक, आप बाद में और ऐड कर सकते हैं। तो अब इसे चला करके अच्छे से, अगर आपको लगे पानी की ज़रूरत है तो आप इस टाइम भी कर सकते हैं, पर आपने प्यूरी ऐड की है ना तो पानी की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप ऐसे ही ढक करके चार पाँच मिनट के लिए इसे पका लीजिए, जिससे कि मसाले भुन जाएं, तेल छोड़ दे मसाले, और हमारा ये टमाटर भी अच्छे से भुन जाए इनके साथ। और अगर आपको लगे अभी नहीं पका है तो थोड़ा सा पानी ऐड की करके आप फिर इसे ढक के पका सकते हैं। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ढाई सौ ग्राम बटन मशरूम ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। तो बिल्कुल फ्रेश है ये, आपको दिख ही रहा होगा, फ्रेश फ्रेश ही यूज़ करने हैं, काले वाले यूज़ नहीं करने हैं। अब यहाँ पे एक कटोरी मैंने green peas ली है, ये फ्रेश ही ली है। फ्रेश को मैंने क्या किया था ना, थोड़े से पानी में बॉईल कर दिया था जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए, उसके इसलिए इसका कलर थोड़ा सा ऐसे चेंज हो गया है।
तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ, मैं इसमें ना तीन कटोरी थिक coconut milk ऐड कर रही हूँ, जिससे इसमें बहुत ज़्यादा थिकनेस, क्रीमीनेस आएगी। आप चाहें आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी ये थिक बनेगा, बट आपको एक अच्छा सा एक अलग सा फ्लेवर चाहिए ना, थोड़ी सी हल्का सा मिठास चाहिए, हल्का सा क्रीमीनेस चाहिए, तो आप coconut milk ही ऐड कीजिएगा। तो coconut milk ऐड कर दिया, थोड़ी सी देर इसे ढक करके पका लिया अच्छे से, जितना भी आपको थिकनेस चाहिए ग्रेवी की उतनी रखिए। उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ करके चॉप coriander leaves इसमें ऐड कर दीजिए एंड that is it. आपकी ग्रेवी बन करके बिल्कुल तैयार है। ये बहुत स्वाद बनती है, बहुत स्वाद लगती है खाने में, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए आपको ये आज की रेसिपी कैसी लगी। आपको रेसिपी पसंद आई हो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट टाइम एक अगली नई रेसिपी में, तब तक के लिए thank you so much.